Hello student, welcome back to CUET Adda247। आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत स्पेशल होने वाली है। स्पेशली उन स्टूडेंट के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है जिनका CUET 2024 के अंदर SCORE कम रहा है। अब वो बच्चे आगे क्या करेंगे, उनके लिए कौन-कौन से ऐसे, अ, बैकअप ऑप्शन होंगे जिनमें वो अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं बिना किसी रुकावट के। तो वही सारी चीजें बताने वाली हूँ। अगर लो SCORE कम आया है तो बिल्कुल मायूस नहीं होना, अभी भी आपके पास बहुत सारे ऐसे प्लान हैं, बहुत सारे ऐसे बैकअप ऑप्शन हैं जिसमें आप अपनी, अ, स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हो। ठीक है, यही सारी चीजें बताने वाली हूँ आज की इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को लास्ट तक देखेगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। राइट, चलिए स्टार्ट करते हैं। Low marks in CUET 2024 top backup options। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चंस जो है वो आपके दिमाग में आ रहे होंगे जिनका भी SCORE कम रहा है। अब उनमें से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनमें अलग-अलग तरह के क्वेश्चन जो है दिमाग में आ रहे होंगे। कुछ क्वेश्चन जैसे एग्जाम्पल के तौर पर दिखाती हूं मैं कि what will happen, कि क्या होगा अगर मेरा CUET के अंदर SCORE अच्छा नहीं आया, ठीक है, तो मैं आगे क्या करूंगा, ठीक है, या फिर CUET का गुड SCORE क्या होता है या, अ, CUET में मिनिमम SCORE क्या होता है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होंगे जो आपके दिमाग में घूम रहे हैं। ठीक है, अब इन सभी का मैं आंसर देने वाली हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर और बैकअप प्लान आपके लिए कौन-कौन से होने वाले हैं, ये बहुत जरूरी है जानना कि आपके लिए बैकअप प्लान कौन-कौन से होने वाले हैं। ठीक है, सो फर्स्ट पर हम यहाँ पर बात करेंगे best backup plan option after CUET 2024। ठीक है, सो फर्स्ट है आपका प्राइवेट कॉलेजेस। देखो बच्चा, अगर आपका SCORE लो है, ठीक है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के टॉप College में अगर आपका एडमिशन नहीं हो रहा है, ठीक है, या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस में आपका एडमिशन नहीं मिल रहा है, तो आपके पास बेस्ट ऑप्शन क्या है कि आप प्राइवेट कॉलेजेस को टारगेट कर सकते हैं। ठीक है, प्राइवेट कॉलेजेस भी बहुत अच्छे होते हैं। ठीक है, आपको पता है इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा होता है, पढ़ाई भी बहुत अच्छी होती है, राइट। हाँ, थोड़ी सी फीस ज्यादा लगती है, बट आप अपने करियर को बिना रोके आगे आप फर्दर अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो आप क्या करोगे, आपके लिए प्राइवेट College जो है वो ऑप्शन में आप रख सकते हैं। तो आप चाहो तो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करने के लिए आप प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करेंगे क्या, नेक्स्ट अब बात करेंगे कि अगर किसी बच्चे की जिद है कि मुझे तो delhi university से ही ग्रेजुएशन करनी है, चाहे मेरा लो, low score है, ठीक है, अब उन स्टूडेंट के लिए बेस्ट ऑप्शन क्या है, उन स्टूडेंट के लिए बेस्ट ऑप्शन है क्या, SOL का, यानी कि स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग का। ठीक है, तो आप इसमें ट्राई कर सकते हो। इसमें आपको साल में एक बार आपको क्या करना है, बस एग्जाम देने के लिए जाना है, आप घर बैठे अपनी तैयारी, अ, वो करोगे। ठीक है, इसमें आपको जो है वो बार-बार एक रेगुलर, अ, जो स्टूडेंट होते हैं जिनको रेगुलर जाना पड़ता है, तो उस तरह के आपको कोई भी, अ, एक तरीके से, अ, क्राइटेरिया होता है ना कि आपको जरूर ही जाना है, तो वहां पर कोई ऐसा कंपल्शन नहीं होता, घर बैठ के अपनी तैयारी कर सकते हैं। साथ में किसी और अदर कोर्सेज को भी कर सकते हैं या कोई लैंग्वेज का कोर्स कर सकते हैं। कहने का मतलब ये कि आपके लिए ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा अकॉर्डिंग टू मी, अगर आपका SCORE लो है, क्योंकि यहाँ पर CUET के low score में भी एडमिशन हो जाता है और यहाँ पर पूछते भी नहीं कि आपका CUET का SCORE कितना है, तो आप इसको भी अपने ऑप्शन में रख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है क्या, नेक्स्ट आता है आपके पास, uh, if you can opt to get the admission in IGNOU और any other distance learning college। अगर आप साथ साथ में अपनी फॉर एग्जांपल बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो, जो यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं ना, तो उनके, उनका अगर SCORE लो आया CUET के अंदर, तो वो डिस्टेंस से भी अपनी लर्निंग को, यानी कि अपने डिस्टेंस से अपने एजुकेशन को आगे, अ, कंटिन्यू कर सकते हैं, तो उनके लिए इग्नू का भी बेस्ट ऑप्शन रहता है। ठीक है, सो ये है।
नेक्स्ट आता है आपके पास क्या, drop and prepare for next CUET exam. तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है कि अगर आपको CUET का स्कोर जो है अच्छा ला करके और आपको delhi university या फिर BHU या जो बहुत बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी है उनके टॉप College में आपको एडमिशन चाहिए, तो उसके लिए CUET का स्कोर अच्छा करना होगा। और अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं आगे चल करके एक साल और ड्रॉप लेकर के एक साल और अच्छे से मैं तैयारी करूंगा इस साल और फिर मैं CUET का अच्छा स्कोर लेकर आऊंगा, जिसके हिसाब से यानी कि जिसके बेस पर मुझे अपने बेस्ट कोर्स के साथ में मुझे बेस्ट College में एडमिशन मिल जाएगा, तो उसके लिए आप ड्रॉप ले सकते हो और अपनी 2025 के CUET एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से एक साल के अंदर आप कर सकते हैं। और इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप अड्डा 24/7 का ड्रॉपर बैच जो है वो आप उसको आ, क्या कर सकते हो, आप उसको ऑप्शन में रख सकते हो। तो ये है ड्रॉपर बैच, ठीक है। तो आप इसको क्या कर सकते हो, इसको आप अवेल कर सकते हो। तो यहाँ पर जाकर के आपको क्या करना है, यहाँ पर जाएंगे बाय नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसमें कूपन कोड लगाएंगे Y489। तो इसमें क्या मिलेगा आपको, बेस्ट बेस्ट डिस्काउंट भी मिल जाएगा और साथ साथ में आपको क्या करना है, साथ साथ में आपको ड्रॉप ड्रॉप जो लोगे तो इसी में आपकी प्रिपरेशन करवाई जाएगी CUET 2025 के आ, उसके लिए ऑप्शन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्या, नेक्स्ट हम बात करते हैं हम क्या, तो एक तो ये ऑप्शन हो गया कि आप ड्रॉप ले सकते हो और अपनी नेक्स्ट CUET एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। सो ये कुछ जो है वो ऑप्शन थे जिसमें कि आप क्या कर सकते हो, जिसमें कि आप अपने बैकअप प्लान में इसको रख सकते हैं। नेक्स्ट आपका है क्या कि prepare for any government exam, ठीक है। तो आप अपनी स्टडी के साथ साथ में किसी अदर गवर्नमेंट एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं, अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं कीजिएगा। सो इसके लिए अगर आप डिस्टेंस लर्निंग कर रहे हो या SOL में एडमिशन लेते हो, ठीक है, आ, या फिर क्या कर सकते हो अपना ड्रॉप ले रहे हो, तो ड्रॉप लेने के साथ साथ में ठीक है आप CUET की प्रिपरेशन कर रहे हैं अपने नेक्स्ट ईयर के लिए, ठीक है, साथ में आप इनको भी जो है वो साथ में प्रिपेयर कर सकते हैं। सो SSC हो गया, बैंकिंग हो गया, UPSC हो गया, डिफेंस पुलिस जुडिशरी हो गया, मैनेजमेंट हो गया, तो आप इनके कोर्सेज भी कर सकते हैं। इनके लिए भी आप क्या कर सकते हैं, प्रिपेयर अपने आप को कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ऐसे बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके पास, तो कि जो low score पे आप इनको जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं और अपनी स्टडी को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। So a person who never made a mistake never try to anything new. जब तक गलतियां नहीं करोगे तब तक आप नया कुछ कैसे सीखोगे, है ना। तो ठीक है, लो कम low score आया है तो आपको बिल्कुल मायूस नहीं होना। तो इसी लो के Low score के साथ में आपको ये ये ऑप्शन मैं, मैंने जो बताए हैं आप इनको क्या कर सकते हो, इनको आप ऑप्शन में अपने रख सकते हो। और इसके अलावा ड्रॉपर बैच के लिए बताया था मैंने, तो अभी रिसेंटली जो है वो आपका समर्थ 3.0 बैच स्टार्ट होने वाला है, 29 से इसकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। और आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं, तो जाकर के अभी से इसमें एनरोल कर लीजिए ताकि आप 2025 CUET एग्जाम की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर सकें और उसमें अच्छा स्कोर ला सकें, ठीक है। या फिर आप महापैक को भी ट्राई कर सकते हो, तो ये महापैक तीनों स्ट्रीम के लिए है, कॉमर्स, साइंस और ह्यूमैनिटीज़ के लिए। ऐसे ही समर्थ 3.0 जो था वो तीनों स्ट्रीम के लिए है, तो जाकर के ड्रॉपर बैच को ले सकते हैं या फिर आप महापैक को अवेल कर सकते हैं या फिर आप समर्थ 3.0 को अवेल कर सकते हैं। मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए कूपन कोड यूज कर सकते हैं Y489, ठीक है। सो इसके लिए क्या करना है, अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको ये ये फीचर सारे के सारे आपको ऐप पर ही मिल जाएंगे, ठीक है।
सो, आगे क्या करना है आपको, आगे जो है इसको अवेल करने के लिए आपको क्या करना है, और हाँ आपको जो भी अगर किसी भी तरह का कोई भी डाउट होता है तो नीचे जो है गूगल फॉर्म दिया गया है, आप उसको फिल करके कोई भी अपने डाउट जो है वो पूछ सकते हैं टीचर से, ठीक है। अब आपको इनमें एनरोल कैसे करना है, तो एनरोल करने के लिए मैंने अभी आपको बताया था कि एनरोल करने के लिए आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद ऑल कोर्सेज पर जाएंगे, then UG PG entrance exam पर जाएंगे, यूजी पर जाएंगे, आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, ड्रॉपर हो तो आप ड्रॉपर बैच को ले सकते हैं, या अगर ये बैच दोनों ही जो है वो सेम सेम है तो आप क्या करोगे, ये रिसेंटली है तो आप इसको भी क्या कर सकते हो, इसको अवेल कर सकते हो। बाय नाउ पे क्लिक करोगे, मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए Y four eight nine coupon code लगाओगे, अप्लाई करोगे और ये हो जाएगा आपके पास क्या, ये हो जाएगा आपके पास एनरोलमेंट हो जाएगा और कल से अपनी स्टडी को आप कंटिन्यू कर सकते हैं CUET 2025 के लिए दी बेस्ट रिजल्ट लाने के लिए, ठीक है। सो क्या करेंगे, all the very best. I hope कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा और जिनका भी स्कोर लो आया है तो उन तक ये वीडियो को पहुँचा दीजिएगा। Thank you very much, bye bye to all.